हेलो दोस्तों, welcome back once again to our channel Billion Education. My name is Yash और आप सब जानते हैं हमने इसके पहले वाले एपिसोड में डिस्कस कर लिया था कि रेजोनेंस होता क्या है। ओके, और आज हम डिस्कस करेंगे साथियों कि क्या रूल्स होते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने के, ठीक है। बट इसके पहले मैं चाहता हूं कि आप रेजोनेंस की वीडियो देख लीजिए ताकि आपको इसका बेसिक आइडिया आ जाए। अब यहाँ पे देखिए, rules to be followed for writing resonance structure. सबसे पहला रूल क्या है? Resonance structure can be written only when all the atoms involved in the pi conjugated system lie in same plane. मतलब सारे क्या होने चाहिए? सेम प्लेन में होने चाहिए। ये तो हमने पिछली बार ही देखा था। क्यों ऐसा? क्योंकि अगर वो सेम प्लेन में होंगे तभी तो ये पी ऑर्बिटल क्या कर पाएंगी, आपस में ओवरलैप कर पाएंगी, ठीक है। जैसे ये अब यहाँ पे होगा और यहाँ पे चला जाएगा, तो इसका स्ट्रक्चर कैसे बन जाएगा, ये चार का कुछ ऐसे। अब यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया, इस पे पॉजिटिव आ गया और इस पे नेगेटिव आ गया। अगर आपने इसकी पहली वाली वीडियो देखी हो तो उसमें मैंने ब्यूटा वन कॉमा थ्री डाइन में रेजोनेंस कैसे होता है उसको बहुत अच्छे से बताया है दोस्तों। All the resonance structure must have same number of unpaired electrons. Okay, ना सिर्फ unpaired electron, paired electron, unpaired electron, सारे जो होते हैं वो सेम होना चाहिए, ठीक है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होने चाहिए वो सेम होने चाहिए, बॉन्ड पेयर, लोन पेयर सब कुछ सेम होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, resonance structure contribute to the resonance hybrid in accordance to their energy और स्टेबिलिटी। अब जरा देखिए, अलग अलग मान लीजिए, जैसे कि मैंने बताया था आपको पिछली एपिसोड में कि जैसे चोर होता है उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन मांगते हैं, तो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा किसका इंफॉर्मेशन कामयाब साबित होता है? जिसने चोर को सामने से देखा है। जिसने चोर को कहां से देखा है? सामने से। उसी तरह अगर मान लीजिए किसी एक कंपाउंड के चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, तो उसमें से मान लीजिए जो चौथा स्ट्रक्चर है वो काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन देखता है, तो जो रियल स्ट्रक्चर है, जो रियल स्ट्रक्चर है रेजोनेंस हाइब्रिड ऑलमोस्ट उसके जैसा ही दिखेगा। आ समझ में? तो जो रियल स्ट्रक्चर है वो ऑलमोस्ट फोर्थ के जैसे होगा, या फिर रियल स्ट्रक्चर में फोर्थ वाले का कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। देखिए अब यहाँ पे more stable having low low energy resonating structure contribute largely and thus are important. मतलब, मतलब वो कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर या फिर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसकी एनर्जी सबसे कम है वो रेजोनेंस हाइब्रिड में ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। चलिए अब यहां पे देखते हैं। Thus between the compared, between the compared resonance structure, that resonance structure is more stable and therefore important which has more number of covalent bond.
ओके, तो कैसे हम पता करेंगे कि कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा स्टेबल है? तो सबसे पहला क्राइटेरिया है कि जिसमें सबसे ज़्यादा कोवेलेंट बॉन्ड हो। दूसरा, more number of atoms with complete octet और डुप्लेट। तो देखिए इन्होंने कंप्लीट ऑक्टेट को सेकेंड पोजीशन पे रखा हुआ है, मतलब सबसे ज़्यादा उसके अंदर कोवेलेंट बॉन्ड हो। फिर दूसरा, उसमें किसमें ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें सबसे ज़्यादा का ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है, या फिर अगर हाइड्रोजन है तो डुप्लेट कंप्लीट हुआ है। Less separation if any opposite charges, मतलब जैसे मान लीजिए ऐसे ए बी सी डी है तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे नेगेटिव, और एक में ए बी सी डी है और बी और सी के बीच में पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है, तो ये ज़्यादा स्टेबल होगा। जहाँ पे चार्जेस के बीच में डिस्टेंस कम होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा। इसका कहने का मतलब ये है। D point, negative charge if any on more electronegative atom and positive charge if any और मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम। ओके, मतलब अगर नेगेटिव चार्ज है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में और वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर है तो वो ज़्यादा स्टेबल होगा कंपेयर टू एक लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर। और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर नहीं होना चाहिए, वो पॉजिटिव के ऊपर होना चाहिए। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये हमारा स्ट्रक्चर है C H two double bond C H C double bond O O H. अब जरा देखिए इसमें रेजोनेंस होगा तो कैसे होगा, ये इधर आया, या फिर और थोड़ा अच्छे से बताएं तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है ये डायरेक्टली आई इस कार्बन पे, तो ऑक्सीजन ने ये इलेक्ट्रॉन पेयर ले लिया, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, ऐसे कुछ C H two C H double bond C O minus और यहाँ पे ओ एच और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। आया समझ में? अब देखिए ये जो नेगेटिव चार्ज है ये किसके ऊपर ज़्यादा स्टेबल है, ऑक्सीजन के ऊपर। अगर कोई इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अलग अगल अगर अलग तरीके से बनाता तो मान लीजिए अगर ऐसा कोई स्ट्रक्चर बना दे तो, तो फिर क्या बोलेंगे, ये देखिए इसको, ये इलेक्ट्रॉन को यहाँ से उठा के ये इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे लेके आए और ये इलेक्ट्रॉन को इस कार्बन पे लेके गए। तब जरा देखिए नेक्स्ट स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, सी एच टू माइनस और यहाँ पे C H double bond C O H और ये ओ के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। तो ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो ये वाला, ये हाईली अनस्टेबल, हाईली क्या है, अनस्टेबल। तो कभी-कभी ऐसे स्ट्रक्चर जिनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, अब इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है, ये हाईली अनस्टेबल है, तो ऐसे केसेस में ऐसे भले मैंने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना दिया बट इनका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं माना जाता। आज समझ में एक बार एक बार इसको हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मान लेंगे। क्यों पता है? क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ओके। लेकिन ये वाला स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होगा, समझा। तो याद रखना हमेशा, जो नेगेटिव चार्ज है वो किसके ऊपर ज़्यादा स्टेबल होता है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। और पॉजिटिव चार्ज किसके ऊपर ज़्यादा स्टेबल होता है, जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव होता है या फिर लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। ओके, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। सर ये इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव क्या होता है, हमको कैसे पता चलेगा? अरे सिंपल है ना मेरे भाई, आप पीरियोडिक टेबल की हमारी वीडियो देखो, उसमें सब कुछ बताया गया है। अब इसमें भी कुछ बच्चे बोलते हैं अरे सर ये वीडियो देखो वो वीडियो देखो। अरे भैया केमिस्ट्री है, एक कंसेप्ट में चार चार कंसेप्ट लगते हैं मेरे दोस्त, तो उसको समझने के लिए तो बताना ही पड़ेगा ना, नहीं तो फिर बोलोगे बोल देते हो ऐसे, उसको पढ़ेंगे कैसे। तो जिन लोगों को पढ़ना है मेरे दोस्त, पढ़ते जाओ सीखते जाओ, ज्यादा बोलते हैं ना सोचो मत, अगर ज्यादा सिलेक्टिव होगे तो कम रिएक्टिव होगे, मतलब ज्यादा सोचोगे तो कम पढ़ोगे, समझा। चलिए आगे देखते हैं। मोर डिस्पर्जल ऑफ चार्ज, मतलब चार्ज का जो, अ, बोलते हैं ना डिस, अ, डिस्पर्सल ज्यादा होना चाहिए। मतलब जैसे कोई एक पर्टिकुलर ए है और कोई बी है, अगर ए के पाँच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है और बी के सात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, तो आपको देखना है कि अगर आप ए और बी के अंदर कंपेयर कर रहे हो तो देखना होगा कि किसमें चार्ज सेपरेशन बहुत ज़्यादा होता है, मतलब किसमें ज़्यादा कैनोनिकल स्ट्रक्चर है। तो हम ऐसे बोलते हैं जिसमें कैनोनिकल स्ट्रक्चर ज़्यादा होगी, ज़्यादा चार्ज का डिस्पर्जन होगा, उसे हम कहते हैं कि वो ज़्यादा स्टेबल है। आया समझ में? तो ये सारे जो पॉइंट हैं, चार से पाँच पॉइंट, ये आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। तो याद रखिए, सबसे ज़्यादा कोवेलेंट बॉन्ड, हर एक का ऑक्टेट कंप्लीट, चार्ज के बीच में सेपरेशन कम, नेगेटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे, और पांचवा चार्ज जितना हो सके उतना ज़्यादा डिस्पर्स हो। चलिए यहाँ पे कुछ इन, अ, इंटेक्स एक्सरसाइज के क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसे हम लोग फटाफट देख लेते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे write resonance structure of H C O O minus and comment on their relative stability. अब देखिए ये इक्वल आर एस का केस आ गया, मतलब इन दोनों में जो रेजोनेंस है वो सेम एक्सटेंट तक होगा। कैसे? यहाँ पे देखिए दोनों स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट आइडेंटिकल ही होंगे, H C double bond O O minus. अब जिन्हें नहीं पता मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि ये पाई बॉन्ड है, सॉरी ये सिग्मा बॉन्ड, ओके, और ये पाई बॉन्ड, तो सिग्मा पाई कॉन्जुगेशन है। तो देखिए होगा क्या, ये एक इलेक्ट्रॉन जो मैं रेड कलर से या पिंक कलर से दिखा देता हूँ, ये यहाँ पे आएगा, और ये कार्बन का इलेक्ट्रॉन, या फिर वो बाहर वाले को ले लेते हैं, ये वाला इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पे जाएगा। तो फाइनली कौन सा स्ट्रक्चर बन जाएगा, एच सी ओ, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ। तो देखिए ना दोनों ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है, वन और टू को एकदम आप बोल सकते हो दोनों आइडेंटिकल है।
तो ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं इक्वल आर एस, और ये बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। क्या कहते हैं? इक्वल आर एस। तो इसका जो रेजोनेंस हाइब्रिड होगा वो ऐसे होगा, यहाँ पे ओ, यहाँ पे ओ, डैश डैश डैश, यहाँ पे डैश डैश डैश, इस पे माइनस हाफ और इस पे minus half. Sir minus half minus half क्यों दिए? क्योंकि माइनस वन का चार्ज था ना, तो वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और इसीलिए हम इसे कहेंगे इक्वल आर एस या फिर इक्वल रेजोनेंस। दोस्तों मैं समझ सकता हूँ कि बहुत सारे डाउट भी आते होंगे, बहुत सारे डाउट भी आते होंगे, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप डिटेल में देखो तो ये एच है, ये सी, ये ओ है और यहाँ पे भी ये ओ है। अब मैं आपको बताऊँ तो ये इसके ऊपर एक ये ऐसे पी ऑर्बिटल है, एक ऐसे पी ऑर्बिटल है, समझ में आया। और यहाँ पे भी एक पी ऑर्बिटल है, ये ऑक्सीजन के ऊपर, समझ में आया। तो ये जो नेगेटिव चार्ज है ये पी ऑर्बिटल के अंदर ही है, ओके। और यहाँ पे ये इसका ओवरलैप होता है। अब होगा क्या, ये नेगेटिव चार्ज जो है, ये नेगेटिव चार्ज जो है वो इस पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करता है, इस पी ऑर्बिटल के साथ। तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन आप देख रहे हो, हालांकि एक ही मेरे को ओवरलैप दिखाना चाहिए था, बट आप सबको पता है जब भी हम पाई बॉन्ड बनाते हैं तो ऊपर नीचे दोनों ओवरलैप दिखाते हैं। तो ये अब ये पूरा जो बॉन्ड है ये शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ पे नया जो बोलते हैं ना, इनके बीच में पाई बॉन्ड बन जाएगा, समझे, ऐसा है। तो ये ऑक्सीजन का हाइब्रिडाइजेशन भी एस पी टू होगा और इसका हाइब्रिडाइजेशन भी एस पी टू है। जिन्हें नहीं पता तो उन्हें थोड़ा सा डिटेल में मैं बता देता हूँ। ये देखिए ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट शेल में कितने होते हैं, छः इलेक्ट्रॉन। तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन आप सबको पता है यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है तो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा। तो ये लोन पेयर जो है ना, इसको हम मानेंगे कि ये पी ऑर्बिटल में है, किसमें है, पी ऑर्बिटल में, ठीक है, ओके। और मैंने आपको तो बताया ही था, जब भी ऐसे सिस्टम के बगल में कोई एक एटम हो और जिसके पास लोन पेयर हो तो इसका लोन पेयर हम काउंट नहीं करते। तो यहाँ पे ऑक्सीजन के पास कितनी लोन पेयर है, तीन लोन पेयर है, तो तीन लोन पेयर में से अपन एक काउंट नहीं करेंगे। सर क्यों नहीं काउंट करते? क्योंकि हम ऐसा मानते हैं कि उसकी ये जो लोन पेयर है ना, ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, ये किसमें, रेजोनेंस में, तो इसको हम हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करते। इसीलिए यहाँ पे देखिए तो ये एक पेयर हो गई, चलिए कलर चेंज करके बताते हैं, उससे अच्छे से समझता है। ये एक पेयर, ये दो पेयर, समझ में आ रहा है, और ये तीन पेयर। Is that clear? अरे सर वो नेगेटिव चार्ज को क्यों गिन रहे हो? ठीक है चलो नेगेटिव चार्ज को छोड़ दो, वो बॉन्ड वाले को छोड़ देते हैं। तो ये एक पेयर, ये दो पेयर और ये तीन पेयर, ठीक है। नेगेटिव चार्ज को लिया मैंने, हाँ, ये बॉन्ड को छोड़ दिया मैंने, ओके। अभी जो ग्रीन से मैंने इनसर्कल किया, ठीक है। तो ये देखो तीन लोन पेयर में से एक को नहीं काउंट करेंगे, मतलब दो लोन पेयर, और ये एक सिग्मा बॉन्ड ग्रीन से बना, तो दो लोन पेयर एक सिग्मा बॉन्ड हाइब्रिडाइजेशन, मतलब स्टेरिक नंबर तीन, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एस पी टू। और वहीं पे इस ऑक्सीजन का भी देख लो, ये देखिए ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में छः इलेक्ट्रॉन, तो ये एक सिग्मा बॉन्ड हो गया और दो लोन पेयर, तो एक सिग्मा प्लस दो लोन पेयर, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन भी क्या हो गया, एस पी टू। तो देखिए ना सारे S P two S P two हैं, तो इनके बीच में रेजोनेंस पॉसिबल है। आगे देखिए तो ये जो भी सोल्यूशन दिया होगा ये इक्वल आर एस का, आप इसे पढ़ लेना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।
Identify the species which has resonance stabilization, justify your answer. ये देखिए C S three O H, C S three N O two, buta one comma three diyne. Okay, आप देखोगे ना तो फर्स्ट वाले में तो रेजोनेंस है ही नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन भी एस पी थ्री है, कार्बन भी एस पी थ्री है, तो पहले वाले में तो रेजोनेंस है ही नहीं। अब दूसरे में देखिए, यस, दूसरे, अ, जो दूसरा जो मॉलिक्यूल है उसके अंदर रेजोनेंस है। कैसे, यहाँ पे देखिए C H three N O two दिखाया गया है यहाँ पे। ओके, तो अगर आप इसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ये कुछ ऐसे होता है, एन डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे ओ और नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन पे माइनस होता है। तो अगर आप देखो तो यहाँ पे रेजोनेंस है, यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इस नाइट्रोजन के पास आएगा और ये इलेक्ट्रॉन जाएगा ऑक्सीजन के पास। So finally you will be having R S N O double bond O minus negative charge, ठीक है, और यहाँ पे कोई चार्ज नहीं। तो ये स्ट्रक्चर वन हो गया, ये स्ट्रक्चर टू हो गया। तो वन और टू क्या है, वन और टू इक्वल आर एस है, they are resonating structure of each other. तो इसका रेजोनेंस हाइब्रिड कैसे बनेगा, एन ओ ओ, इधर भी पार्शियल, इधर भी partial double bond character, minus one by two, minus one by two और यहाँ पे नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज। तो ओवरऑल देखोगे, ओवरऑल देखोगे तो C S three N O two हम लिखते हैं, लेकिन इसमें नाइट्रोजन पे प्लस वन होता है और ऑक्सीजन के ऊपर माइनस वन शेयर्ड होता है, तो ओवरऑल न्यूट्रल हो गया ये, ठीक है। तो सेकेंड वाले में तो रेजोनेंस है, तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है। थर्ड वाला भी रेजोनेंस स्टेबलाइज है। और ब्यूटाडाइन का एग्जाम्पल तो मैंने इसके पहले वाले वीडियो में ही एक्सप्लेन कर दिया था अच्छे से, तो जो लोग, अ, ने पहली वीडियो नहीं देखी आप देख लीजिए, वरना आप बोलोगे सर आपने तो ये एक्सप्लेन ही नहीं किया, ठीक है। तो ये भी रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, ओके, क्योंकि इसमें भी आप देखो तो ये एस पी टू है, ये भी एस पी टू है, ये भी एस पी टू है और ये भी एस पी टू है। तो सारे क्या हैं, S P two, S P two, S P two. Okay, चलिए आगे देखते हैं। Remember when all the resonating structure of a species are equivalent to each other, the species is highly resonance stabilized. For example, RCO minus और CO3 minus. पता है ना, इसमें मैंने आपको बताया इक्वल आर एस आएगा। इक्वल आर एस मतलब जो सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है वो एक जैसे होंगे। सेम कार्बोनेट में भी सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एक जैसे होंगे। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कार्बोनेट का स्ट्रक्चर, ये देखिए C double one O, O minus, O minus ऐसे। अब इसको अगर आप एक नंबर देते हैं, दो नंबर देते हैं, तीन, तो इसका देखिए एक और resonating structure O minus C O minus double bond O. चलिए एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखिए इसका, ये कैसे हो जाएगा, C O minus O minus double bond O. तो आप स्ट्रक्चर वन को देखिए, स्ट्रक्चर टू को देखिए, वन को देखिए, टू को देखिए और थ्री को देखिए, सारे आइडेंटिकल हैं, एकदम ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप के दिखते हैं। तो इसे हम कहते हैं इक्वल आर एस। और ये बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, स्टेबल ड्यू टू रेजोनेंस। आगे देखिए प्रॉब्लम 14.11, write three resonating structure of C H three C double bond C H O, indicate their relative stability and explain. Okay, तो उनके तीन स्ट्रक्चर हम लोग को मिनिमम बनाने हैं और रिलेटिव स्टेबिलिटी को बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो ये खुद ही स्ट्रक्चर हो जाएगा सी एच थ्री, चलिए उसको ले लेते हैं। यहाँ पे कैसे आ जाएगा C H three C H double bond C H C double bond O H, ठीक है। तो देखिए कैसे होगा। तो सबसे पहले ये तो पहला ही स्ट्रक्चर हो गया, दूसरा स्ट्रक्चर बनाने के लिए इसको इधर लेंगे और ये इधर आ जाएगा। तो देखिए ये हो जाएगा C H three C H positive आ गया और यहाँ पे C H double bond C O के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, ये हो गया। और एक देखिए एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा। ओके, तो ये एक आर एस बन गया और एक इधर बना रहा हूँ मैं। तो ये एरो को थोड़ा सा मिटाता हूँ आपको समझाने के लिए, बाकी रिकॉर्डिंग तो हो ही रही है, तो आप पीछे जाके फिर ये एरो कैसे लगाया था वो देख सकते हैं। अब इधर देखिए, अब ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे जो है ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये आएगा इस कार्बन पे, ये कार्बन है ना इसको, और इसका ये इलेक्ट्रॉन जाएगा इस कार्बन पे। So finally C H three C negative H C H double bond C H O, O के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, क्यों ओ का ये रेड वाला इलेक्ट्रॉन गया और ये कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों, कार्बन को रेड वाला इलेक्ट्रॉन मिला। तो अब जरा देखिए, सबसे पहले तो फर्स्ट स्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा स्टेबल है, फर्स्ट स्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा स्टेबल है, क्यों? क्योंकि देखिए उसमें नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा है। ओके, यहाँ पे देखिए ना दो और ये एक तीन, ये चार और ये पाँच और ये छः हो गए, जो दिख रहे हैं, जो दिख रहे हैं। ओके, बाकी ऐसे कार्बन हाइड्रोजन के बीच में भी है तो वो तो सब में है, तो जो दिख रहे हैं ना वो देख लेते हैं। तो एक और ये यहाँ पे दो तीन, ये चार पाँच और छः और ये सात, सात कोवेलेंट बॉन्ड। इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः, और इसमें कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें भी छः। तो फर्स्ट सबसे ज़्यादा स्टेबल। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा, तो दूसरे में आप देखो ना तो चार्ज सेपरेशन, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। ओके, ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज। ये स्ट्रक्चर को मैं सेकंड मान लेता हूँ और इसको थर्ड मानता हूँ। तो सेकंड स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। और अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि negative charge is more stable on more electronegative atom. Sir हमको कैसे पता चलेगा कि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है? अरे मेरे भाई, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ये पीरियोडिक टेबल में ही बहुत साल पहले पढ़ा दिया गया था, और नहीं पता है तो पढ़ लो। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरीन होता है, फिर ऑक्सीजन होता है, फिर chlorine is equal to nitrogen होता है, फिर उसके बाद, उसके बाद जो होता है वो सल्फर होता है, फिर सल्फर के बाद फॉस्फोरस, और ऐसे सब आते जाते हैं।
समझ में आया? तो जो नेगेटिव चार्ज है सेकेंड स्ट्रक्चर में वो ऑक्सीजन के ऊपर है, और अगर थर्ड स्ट्रक्चर देखो तो ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ये तो हाईली अनस्टेबल है, इसको तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी नहीं मानेंगे एक्चुअल में। तो ये थर्ड हो गया, क्योंकि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वो होते हैं जिनमें, जिनमें स्ट्रक्चर्स के बीच में एनर्जी गैप कम हो। तो ये हो गया ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी। रीजन एकदम सिंपल है, सेकंड वाला इसलिए ज़्यादा स्टेबल है थर्ड से क्योंकि सेकंड वाले में नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर है और थर्ड वाले में पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर है, जबकि ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है और कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और कार्बन ज़्यादा या कार्बन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है। बट ऑक्सीजन के साथ गड़बड़ी कर दिया, जो इलेक्ट्रॉन से प्यार करता है उसी को इलेक्ट्रॉन से दूर कर दिया, हम्म, तो ये तो गलत हुआ ना मेरे दोस्त। समझ में आया? आसान है, बहुत आसान है। तो ये था 14.11 का कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे पूरा बताया गया है रेजोनेंस इफेक्ट, कि रेजोनेंस के वजह से होता क्या है। तो दोस्तों आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। अपनी नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे रेजोनेंस इफेक्ट के बारे में। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ओके, तो आपके एप्रिसिएशन जो है उसे ज़रूर लिखिए। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो इसी तरह दोस्तों हमारी वीडियो देखिए, अपना ज्ञान बढ़ाइए, माता-पिता का नाम रोशन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।